Hello everyone, welcome back to my YouTube channel peehuandrudracorner। आज की क्लास में हम देखने वाले हैं ukg class के बच्चों के लिए English worksheet. और इससे पहले भी मैंने English की कई सारी वर्कशीट चैनल पर अपलोड कर रखी हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो उन वर्कशीट को भी जाकर आप जरूर देखिए। बच्चों के आने वाले जो भी एग्जाम्स हैं उनकी प्रैक्टिस आप आसानी से करा सकते हैं। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। So first question is here, select the correct rhyming word for the following. तो यहाँ पर कुछ राइमिंग वर्ड से रखे हैं और उसके लिए कुछ अल्टरनेटिव दे रखे हैं। करेक्ट राइमिंग वर्ड को यहाँ पर टिक करना है और यहाँ पर फिल करना है। जैसे कि फर्स्ट है pet, P E T pet, N E T net, P A T pat. तो यहाँ पर हम कौन सा करेक्ट वर्ड, अ, टिक करेंगे? Net, N E T. Correct rhyming word क्या है? नेट। नेक्स्ट है बिग, बिग का बेट, फिग। तो करेक्ट क्या होगा? Fig, F I G fig. Next है मेट, गेट और गेट। करेक्ट वर्ड क्या है? गेट। विग, पिग, वैग। विग का करेक्ट राइमिंग वर्ड क्या होगा? Pig, P I G pig. Next है वेट, वेट और सेट। तो इसका राइमिंग वर्ड क्या होगा? Wet, W E T wet. तो इस तरह से भी आप बच्चों को राइमिंग वर्ड्स की प्रैक्टिस करा सकते हैं। Now move to the next question, look and write correct beginning and ending sound. तो यहाँ पर कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं इस तरह से, और यहाँ पर बच्चों को पिक्चर्स आइडेंटिफाई करना है और इसका जो भी बिगनिंग एंड एंडिंग साउंड है वो फिल करना है। जैसे कि यहाँ पर दे रखा है एग्जाम्पल के लिए डैश ओ ए डैश। अब यहाँ पर हमें डैश ओ ए डैश, तो बिगिनिंग साउंड क्या होगी? ये क्या है? बोट, ब ओ ट, boat, B O A T boat. Next क्या है ये? गॉट, तो ग ओ ट गॉट। नेक्स्ट क्या है ये? रोड, र odd road. And this one is coat, क ओट कोट। तो इस तरह की भी आप बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हैं बिगनिंग एंड एंडिंग साउंड से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है change the following from one to many. तो यहाँ पर कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं, बच्चों को करेक्ट वर्ड फिल करना है। जैसे कि ये क्या है? मैंगो, वन मैंगो है तो हम क्या लिखेंगे? M A N G O mango. अब यहाँ पर मोर देन वन है मीन्स मैनी है, तो हम क्या लिखेंगे?
M A N G O E S, mangoes. यहाँ पर हमने ई एस ऐड कर दिया। नेक्स्ट है kite, K I T E, one kite है। अब यहाँ पर मोर देन वन है तो हम क्या लिखेंगे? K I T E S, kites. Next tree, one tree है तो लिखेंगे हम tree and more than one है तो क्या लिखेंगे? ट्रीज। यहाँ पर हमने एस ऐड किया। नेक्स्ट है cup, C U P cup, one cup है तो हमने क्या लिखा? कप। अब यहाँ पर मोर देन वन है तो क्या लिखेंगे? सी यू पी एस, कप्स। तो इस तरह से भी आप बच्चों को वन एंड मैनी का कॉन्सेप्ट क्लियर करा सकते हैं। अब next question is fill the missing letters. तो यहाँ पर कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं और कुछ लेटर्स यहाँ पर मिसिंग हैं, बच्चों को वो पिक्चर्स आइडेंटिफाई करके फिल करने हैं। जैसे कि फर्स्ट है पेन, प ए नो, पेन। यहाँ पर क्या है? फैन, फ N fan. This one bag, ब egg bag. And this one is rug, र अ ग rug. And this one is cat, क at cat. And this one is ल ऑग लॉग। तो इस तरह की भी प्रैक्टिस आप बच्चों को जरूर कराएं। Next question is match the following. तो यहाँ पर मैचिंग करनी है बच्चों को। यहाँ पर बेसिकली जेंडर्स की प्रैक्टिस कराई गई है। UKG class में बच्चों को जेंडर्स की भी प्रैक्टिस करा दी जाती है, इंट्रोड्यूस कराया जाता है। कुछ, अ, जो मेन मेन, अ, जेंडर्स होते हैं वो यहाँ पर बच्चों को बताए जाते हैं। जैसे कि मैन, तो मैन का क्या होगा? Woman, boy, girl, father, mother, bull, cow, uncle, aunt, brother, sister, male, female, wife, husband. तो इस तरह से बच्चों को कुछ प्रैक्टिस कराई जाती है। यहाँ पर मैंने मैचिंग कराई है, आप बच्चों को ऑप्शनल भी दे सकते हैं इनको। अब next question is circle the vowel in words given below. तो यहाँ पर कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, बच्चों को यहाँ पर वॉवल्स सर्कल करने हैं। हमारे फाइव वॉवल्स होते हैं, हम बच्चों को इंट्रोड्यूस कराते हैं कौन कौन से वॉवल्स होते हैं। एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ पर A, E, I, O and U. There are five vowels A, E, I, O, U. तो इन वॉवल्स को इन वर्ड्स में बच्चों को फाइंड आउट करना है और सर्कल करना है। जैसे कि फर्स्ट वर्ड है हमारा एप्पल, तो एप्पल में हमारे कौन कौन से वॉवल्स हैं? ए हमारा वॉवल है और ई वॉवल है। नेक्स्ट है मार्केट, तो मार्केट में ए वॉवल है और ई वॉवल है। नेक्स्ट देखेंगे हॉस्पिटल, तो हॉस्पिटल में ओ वॉवल है, आई वॉवल है और ए वॉवल है। नेक्स्ट यहाँ पर डबल ओ वॉवल है, इनको हम सर्कल बनाएंगे। नेक्स्ट एलिफेंट, तो एलिफेंट में ई वॉवल है, अगेन ई वॉवल है और ए वॉवल है। नेक्स्ट पेंसिल, तो पेंसिल में ई और आई वॉवल्स है। वेजिटेबल, वेजिटेबल में ई, ई, ए और ई। तो इस तरह से वेजिटेबल में थ्री टाइम ई और वन टाइम ए वॉवल है। नेक्स्ट पार्क, पार्क में ए वॉवल है।
है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राइट ए और एन। तो यहाँ पर बच्चों को ए और एन की प्रैक्टिस कराई गई है। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं, बच्चों को पिक्चर्स आइडेंटिफाई करना है और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ए और एन फिल करना है। जैसे कि ये क्या है, एप्पल। तो एप्पल का साउंड क्या आता है, ए। तो ए से साउंड आ रहा है मीन्स ए आ रहा है। तो जब भी ए क्या हमारा वॉवल है, तो जब भी कोई वर्ड वॉवल से स्टार्ट होता है वहाँ पर हम एन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे एन एप्पल। नेक्स्ट है ट्री। ट्री में साउंड कैसा आ रहा है, ट, मीन्स टी बनेगा हमारा। तो टी क्या हमारा कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट के साथ हम ए का यूज़ करते हैं, अ ट्री। नेक्स्ट है आइसक्रीम। आइसक्रीम में साउंड कैसा आ रहा है, आई का। आई हमारा क्या है, वॉवल है, तो वॉवल के लिए हम एन का यूज़ करेंगे, an ice cream. This one is house. ह मीन्स एच, एच क्या है हमारा, कॉन्सोनेंट है, तो कॉन्सोनेंट के साथ हम क्या यूज़ करेंगे, a house, a house. Next this one is arrow. Arrow में साउंड हमारा आ रहा है ए का, ए, तो ए के साथ हम क्या यूज़ करते हैं, एन। तो यहाँ पर हमने एन फिल कर दिया। तो इस तरह से भी आप बच्चों को ए और एन की प्रैक्टिस करा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा tick the correct opposite word. तो वैसे तो हम बच्चों को डायरेक्टली अपोजिट वर्ड्स लिखने के लिए दे सकते हैं, मैचिंग भी दे सकते हैं, और एक ये भी मेथड है बच्चों को अपोजिट वर्ड्स लर्न कराने का। जैसे कि यहाँ पर मैंने कुछ वर्ड्स दिए हैं, हॉट, तो हॉट का अपोजिट क्या होता है, जो भी करेक्ट यहाँ पर वर्ड है उसको बच्चे को टिक करना है। तो हॉट का अपोजिट ड्राई होगा या फिर कोल्ड होगा। तो करेक्ट वर्ड कौन सा होगा, हॉट का अपोजिट कोल्ड। डे का अपोजिट क्या होता है, नाइट और सन, तो डे का अपोजिट होता है नाइट। नेक्स्ट है शॉर्ट, शॉर्ट का बिग या फिर टॉल, तो शॉर्ट का अपोजिट होता है टॉल। बिग, बिग का अपोजिट होता है स्मॉल या फिर लार्ज, तो करेक्ट वर्ड क्या है हमारा, स्मॉल। एंड नेक्स्ट है एम्प्टी, एम्प्टी का अपोजिट क्या होगा, लेस या फिर फुल, तो एम्प्टी का अपोजिट होगा full. तो इस तरह से भी आप बच्चों को अपोजिट वर्ड्स की प्रैक्टिस ज़रूर कराएं। Now move to the next question, write rhyming words. तो यहाँ पर बच्चों को कुछ राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं, जैसे कि man, pot, pin, net, bell, tag. तो इन सभी के राइमिंग वर्ड्स बच्चों को टू टू राइमिंग वर्ड्स यहाँ पर फिल करने हैं। जैसे कि मैन देखेंगे, मैन का वैन और pan, pot, cot, hot, pin, tin, fin, net, wet, get, bell, tell और fell. And this one is tag, tag का बैग और फैग। तो इस तरह की प्रैक्टिस आप बच्चों को राइमिंग वर्ड्स के लिए करा सकते हैं। तो ये थी आज की वर्कशीट। आज की वर्कशीट आपको कैसी लगी? I hope informative and helpful लगी हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, साथ ही चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले जो भी वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.